मध्य प्रदेश का सीधी जिला जो लगातार कहीं न कहीं सुर्खियां बटोरता नजर आता है, और सबसे बड़ी चीज़ें तो ये हैं कि मध्य प्रदेश में जो सीधी जिला है ये सबसे ज़्यादा सुर्खियां बटोरता इस बात की है कि कहीं न कहीं कोई घोटाला, कोई भ्रष्टाचार या कुछ न कुछ इस तरीके से देखा ही जाता है। लेकिन दूसरी तरफ देखिए, विकास पर्व निकाला जा रहा है माननीय शिवराज सिंह चौहान जी के द्वारा, जो कि भाजपा के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश के, और उनके द्वारा विकास पर्व निकाला जा रहा है कि हमारे द्वारा काफ़ी विकास किया गया है। एक ऐसा विकास हम आज आपको दिखाएंगे जो विकास देखकर आप दंग रह जाएंगे। एक ऐसा विकास जहां हॉस्पिटल में डॉक्टर तक इलाज करने को तैयार नहीं रहते, बल्कि अपने घरों पर बैठकर क्लिनिक खोलकर बैठे रहते हैं और आम जनता जो है वो त्रस्त होती है। गरीब हॉस्पिटल में आता तो ज़रूर है, लेकिन कहीं ना कहीं फिर से भागता हुआ नजर आता है, क्योंकि इलाज तो शुरू तो होता है, लेकिन इलाज शुरू होने के बाद शायद सालों तक चलता रहता है, फिर भी मरीज ठीक नहीं हो रहे, बल्कि कहीं ना कहीं भागते हुए देखे जा रहे हैं। इस टाइम पर आप देख रहे होंगे ये विजुअल, जहां हॉस्पिटल का ये नज़ारा है, जहां पर मरीज को जो देखिए पकड़ कर कम से कम 2 से 3 लोग पकड़ कर ले जा रहे हैं, यानी कि उसकी जो स्थिति है इतनी भी नहीं है कि वो चल सके। ऐसे मरीज को सुबह 11 बजे हॉस्पिटल में भर्ती कराया जाता है, दस्त और उल्टी लगातार जिसे होता है, जिसका नाम मैं आपको बताना चाहूँगा। लेकिन सबसे बड़ी बात तो ये देखी जा रही है कि कहीं ना कहीं जो मरीज मधु है, इस मधु के साथ ये होता है कि 11 बजे तो इनका जो है इलाज शुरू होता है, लेकिन इनके इसके बाद डॉक्टर ही नहीं आते। रात को लगभग 9-10 बजे के बीच में ये फिर से ये बिस्तर उठाते हैं और फिर से वहाँ से रफू चक्कर हो जाते हैं। यहाँ तक कि इनका कहना ये है कि अगर मैं कहीं अन्य जगह नहीं जाऊँगा तो मेरी बेटी का इलाज कैसे होगा। जिला चिकित्सालय में तो डॉक्टर सिर्फ नाम मात्र के हैं, इलाज तो करते ही नहीं है। एक भी राउंड में डॉक्टर यहाँ पर नहीं आते। ये जो है नज़ारा जिला अस्पताल सीधी का है। लोग यहाँ पर गरीब जो हैं, त्रस्त जो हैं, परेशान जो हैं, लगातार सिर्फ इस अस्पताल के व्यवस्था से, प्रबंधक से परेशान रहते हैं। कहीं ना कहीं आपने देखा कि सिविल सर्जन यहाँ लगातार बदलते नजर आ रहे हैं। कभी देखा जाता है कि देवेंद्र सिंह रहते हैं, तो कभी सिविल सर्जन जो है तो यस बिखरे होते हैं, और फिर से अभी नए लगभग 45 दिनों के लिए फिर से आए। लेकिन अभी भी व्यवस्था वही है, कभी दुरुस्त नहीं हुई। आम जनता आज भी त्रस्त है, कल भी त्रस्त थी, कोई व्यवस्था ठीक तरीके से नहीं देखी जा रही। क्या आम जनता इस तरीके से प्रताड़ित होती रहेगी, आएगी और इलाज बिना करवाए ही चली जाएगी? आखिर में इन्हें जो डॉक्टर जो हैं उनको किस चीज़ का ये जो है उनकी सैलरी बनती है? क्या इलाज करने के लिए नहीं है? अगर इलाज करने के लिए है तो अस्पताल से गायब कहाँ हो जाते हैं? क्या उनकी ड्यूटी इसके लिए नहीं है कि आम जनता जो है इलाज करवाने जा रही गरीब जनता तो त्रस्त होकर फिर वापस आ जाए?
क्या व्यवस्था है, कहीं ना कहीं लगातार शर्मसार करने की स्थिति जो बनी रहती है, जिला को बदनाम करने की, सही तरीके से चलने की स्थिति जो देखी जाती है, कहीं भी देखी जा रही है कि कहीं भी ऐसा कुछ भी नहीं है जिसको लेकर के इंसान खुश हो। लेकिन इस पूरे मामले पर मैं आपको बता दूं कि जिला कलेक्टर के पास भी लोग फ़ोन करते हैं, लेकिन जिला कलेक्टर कभी फ़ोन उठाते ही नहीं है। अगर कभी गलती से फ़ोन अगर उठ भी जाता है तो जिला कलेक्टर बस यही कहते हैं कि मैं आऊँगा, राउंड करूँगा, और यहाँ तक कि वो राउंड भी करते हैं, आते हैं, बैठते हैं और चले जाते हैं। देखा जाता है कि उसके बावजूद भी कोई असर नहीं पड़ता। क्या जिला के जो डीएम हैं उनका कोई असरदार वहाँ पर आना नहीं होता, या फिर उनके द्वारा कोई कार्यवाही नहीं होती, या फिर ये नहीं देखा जाता कि आखिर में जो हॉस्पिटल प्रबंधक और साथ में जो हॉस्पिटल में बैठे जो डॉक्टर हैं वो कर क्या रहे हैं। अगर इलाज नहीं हो रहा तो आखिर में डॉक्टर कहाँ है, कौन सी व्यवस्था के तहत यहाँ पर डीएम बैठे हैं? बड़ा सवाल फिर से कहीं ना कहीं जिला कलेक्टर का नाम बार बार आ जाता है, क्योंकि उन्हीं के अंतर्गत ये सारी व्यवस्थाएं भी हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसे पूरे मामले पर सीएमएचओ जो है वो भी कहीं ना कहीं देखा जाता है कि पत्रकारों के ऊपर तो भड़क जाते हैं, लेकिन इस व्यवस्था पर नहीं भड़कते कि आखिर में ये जो व्यवस्था है वो ऐसी क्यों है। लगातार देखते रहिए TARANG 24 news को, सुनिए ये पीड़ित का बयान कि आखिर में क्या कहना है उनका।
हाँ बोलिए।
11 बजे भर्ती किए हैं। सीरियस मरीज था, पेट में दर्द था और ब्लीडिंग ज़्यादा ज़्यादा था। तो मैडम वहीं यहाँ से वो पर्ची कटाए थे, तो पर्ची में लिख के दे दिए, तो वहाँ भर्ती किए।
कल रात भर नहीं आए,
फिर कोई उपचार नहीं।
कल रात भर नहीं आए,
कल रात में कोई नहीं देखा कि मतलब क्या सीरियस मरीज बता।
आज सुबह आए हैं,
आज सुबह सुबह आई हैं तो बोलवा के देखी हैं, फिर अभी तक कोई देखने वाला नहीं है।
अभी तक आए नहीं
उल्टी दस्त का मरीज हमारा कर रहा है।
मरीज का नाम क्या है?
मधु नामदेव, इसी नाम से पर्ची कटवाया है।
इसी नाम से आपने पर्ची कटवाया है। क्या एज है इनकी? क्या एज है, उम्र क्या है?
40।
कहाँ से आए हैं आप?
हम मनकीसर से आए हैं, ग्राम
सिमरिया
कल से आप।
कल से।
डॉक्टर कितनी बार पहुंचे?
डॉक्टर कोई वहाँ नहीं पूछा, वहीं बुला लेते थे, जहाँ रूम था वहीं बुलाते थे कि आओ मरीज लेकर यहाँ आ जाओ।
मरीज लेके यहाँ आ जाओ।
अभी 2 घंटे से बताया जा रहा है कि लाइट नहीं थी।
हाँ, लाइट भी नहीं है।
अभी भी नहीं है उस साइड पे, अभी भी नहीं है सर, अभी आ गई है 5 मिनट।
लाइट नहीं थी। आपका नाम?
सीताराम नामदेव।
बहुत बहुत धन्यवाद। फिर बने रहे TARANG 24 news के साथ। फिर मिलता हूँ एक बड़ी खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय बिंद।